हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GENUINE CLASSES में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। pashu parichar bharti 2024 की कंप्लीट डिटेल हम जानेंगे। इसमें क्या काम करना पड़ेगा, कितने घंटे की ड्यूटी होगी, वेतन कितना मिलेगा, प्रमोशन आपके कौन से पद पे होगा, आवेदन आपके चल ही रहे हैं, आप सभी को पता है 19 जनवरी से आपके आवेदन शुरू हो गए हैं। 17 फरवरी 2024 तक आपके जो है ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। परीक्षा तिथि इसकी आ चुकी है, सेप स्कोर इसका क्या रहेगा। सबसे ज़्यादा जो आपके सवाल आ रहे हैं कि सर 150 में से कितने नंबर लाने पड़ेंगे, कितने नंबर पे सिलेक्शन होगा, क्या सेप स्कोर रहेगा, अनुमानित कट ऑफ क्या रहेगी, तो इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। अंत तक वीडियो को जरूर देखें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पशु परिचर भर्ती में काम क्या करना पड़ेगा, ये आपके मन में सवाल है। तो यहाँ पर देखो काम ज़्यादा मुश्किल नहीं है, पशुओं की समुचित देखभाल करनी पड़ेगी, ये आपका काम रहेगा। पशु डॉक्टर के साथ आपको सहयोग करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों आप Animal Attendant हैं, यानी आपको यहाँ पर जो एलएसए हैं, जो कंपाउंडर हैं, ये जो पशु चिकित्सक हैं, उनको सहयोग यहाँ पर देना पड़ेगा। पशु गणना रिपोर्ट तैयार करने में मदद आपको करनी पड़ेगी। पशु चिकित्सालय की देखभाल, क्योंकि आपकी ड्यूटी जो है यहाँ पर जो पंचायत स्तर पर या ग्राम पंचायत लेवल पर, आपके तहसील लेवल पर जो यहाँ पर हॉस्पिटल बने हुए हैं, पशु चिकित्सालय बने हुए हैं, वहाँ पर आपकी ड्यूटी लगेगी, तो उसकी आपको देखभाल करनी पड़ेगी। पौधों को पानी देना, ठीक है ना, चिकित्सालय में डॉक्यूमेंट से संबंधित रिपोर्ट तैयार करना, इसमें भी आपको अपना सहयोग देना पड़ेगा। तो काम इतना मुश्किल नहीं है जितना आपको बताया जा रहा है कि भाई पूंछ पकड़नी पड़ेगी भैंस की, ऐसा तो कुछ नहीं करना पड़ेगा, बिल्कुल सिंपल काम है। इस पद पर रहते हुए आप आगे की तैयारी कर सकते हैं, समय निकाल सकते हैं किसी बड़े पद की तैयारी के लिए, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों सैलरी, क्योंकि सैलरी को लेकर भी बड़ा कंफ्यूजन है। काफ़ी तो कह रहे हैं 18,000 मिलेगी, कोई कह रहा है 20,000 मिलेगी। तो भैया पे मैट्रिक्स लेवल फर्स्ट की जॉब है, यानी एल वन की ये जॉब है, तो सैलरी भी एल वन की मिलेगी। प्रोविजन में आपको पता ही है राजस्थान में कितना ही बड़ा पद हो, आपको जो है फिक्स सैलरी मिलती है 2 साल तक। तो यहाँ पर आपको जो है 12,400 2 साल तक तो इतनी मिलेगी, बट 2 साल के बाद में आपकी सैलरी बढ़ जाएगी और उसके बाद फिर जो है इंक्रीमेंट होते रहेंगे और आपकी सैलरी बढ़ती रहेगी। तो 17,700 बेसिक, उसके बाद आपका डीए होगा 7,434, एचआर भत्ता 2,593, टोटल आपको जो सैलरी मिलेगी वो 26,727 इन हैंड आपको मिल जाएगी। ग्रेड पे आपका 1700 ही है, क्योंकि सबसे लोवेस्ट फोर्थ ग्रेड की जॉब है, तो यहाँ पर ग्रेड पे भी इसका सबसे कम ही रहेगा। ड्यूटी टाइम की बात करें, ज़्यादा वर्कलोड नहीं है, गर्मियों में 8 से 2 इसका टाइम रहेगा, सर्दियों में 9 से 3। और प्रमोशन की बात करें दोस्तों, तो पशु परिचर Animal Attendant के बाद नेक्स्ट पोस्ट पे जो आपका प्रमोशन होगा वो आप दोस्तों यहाँ पर बन जाएंगे पशुधन निरीक्षक। क्या बन जाएंगे? पशुधन निरीक्षक, यानी आपकी नेक्स्ट पोस्ट होगी पशुधन निरीक्षक। चलिए आवेदन दोस्तों आप सभी को पता है 19 जनवरी से चल रहे हैं और 17 फरवरी तक भरे जाएंगे। ओटीआर से आपके आवेदन भरे जा रहे हैं। अगर आपकी उम्र 18 से 40 के बीच में है, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो 18 से कम है, तो अगर आपकी उम्र 1/1/2025 तक 18 साल हो रही है तो अभी आप फॉर्म लगा सकते हैं। बाकी जो आरक्षित वर्ग है उनको यहाँ पर छूट भी रहेगी।
एग्जाम डेट इसकी घोषित हो चुकी है, आप सभी को मालूम है कि अप्रैल से जून के बीच में संभावित इसकी एग्जाम तिथि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने दे रखी है। तो आपके लोकसभा चुनाव हैं अप्रैल मई में, तो जून में इसकी एग्जाम होगी, बिल्कुल फिक्स है, जून में इसकी एग्जाम कंडक्ट होगी। सेफ स्कोर की अगर हम बात करें दोस्तों, ये सबसे बड़ा सवाल है आपका इस वीडियो का, और इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा कि सेफ स्कोर क्या रह सकता है। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसका एग्जाम पैटर्न की। इसमें डेढ़ सौ सवाल आएंगे, यानी डेढ़ सौ प्रश्न का ये पेपर रहेगा, एक सिंगल पेपर रहेगा, ऑब्जेक्ट टाइप, डेढ़ सौ अंक का ही पेपर रहेगा, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा और गलत करने पर एक बटा चार आपका अंक काट लिया जाएगा, ये नेगेटिव मार्किंग एक बटा चार रहेगी, तीन घंटे का पेपर रहेगा। अब दोस्तों इसमें टोटल आवेदन कितने गए हैं अभी तक या कितने जाने की संभावना है, तो वही 25 लाख प्लस इसमें आवेदन दोस्तों जाने की संभावना है। 25 लाख प्लस आवेदन रहेंगे, अभी तक 15-20 लाख आवेदन जो है भर चुके हैं, तो 25 लाख तक आवेदन तो जाएंगे ही जाएंगे, ज़्यादा ही जाएंगे, कम नहीं जाएंगे, क्योंकि ओनली सिर्फ 10वीं पास योग्यता है, कोई सर्टिफिकेट, कोई डिप्लोमा, कोई डिग्री कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ 10वीं पास होना चाहिए और उम्र भी ठीक ठाक इसमें है। और जो काफ़ी सालों से सरकारी नौकरी की तैयारी जिन्होंने छोड़ दी है, आस छोड़ दी है, वो भी एक बार ट्राई करेंगे तो फॉर्म तो इसमें बहुत भरने वाले हैं। साथ ही दोस्तों इसमें हायर एजुकेशन वाले जिन्होंने एमएससी कर रखा है, बीएड कर रखा है या जिन्होंने पीएचडी कर रखा है, वो सभी इसमें फॉर्म लगाएंगे। तो हायर एजुकेशन वाले फॉर्म लगा रहे हैं तो भैया कंपटीशन वैसे ही ज़्यादा चल जाएगा। यहाँ तक कि दोस्तों मेरे पास ऐसे कॉल आए हैं जिन्होंने आरएस प्री की तैयारी कर रखी है या जो अच्छे खासे first grade, second grade, third grade teacher की तैयारी कर रखी है, वो भी इसमें फॉर्म लगा रहे हैं। तो भैया उनकी जीके भी अच्छी होगी, सब्जेक्ट साइंस है, मैथ है, वो भी अच्छी होगी। सिर्फ एनिमल हस्बेंड्री है जो थोड़ा अलग यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि एनिमल हस्बेंड्री सबके लिए नया है। एनिमल हस्बेंड्री के जो 45 सवाल हैं बी पार्ट वाले, ये जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से आते हैं, जो साइंस फील्ड से आते हैं, वो अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। तो इन सब बातों को मद्देनजर रखते हुए कि फॉर्म की संख्या ज़्यादा होगी, हायर एजुकेशन वाले फॉर्म लगाएंगे या जो पहले से तैयारी कर रखे हैं वो फॉर्म लगाएंगे, इन सबको देखते हुए, और 10वीं स्तर की वैकेंसी है तो पेपर का लेवल तो ज़्यादा नहीं रहेगा, टफ लेवल तो नहीं आएगा, लेकिन ये है कि कम से कम डेढ़ सौ में से आपको दोस्तों 110 नंबर या 110 प्लस नंबर आपको लाने पड़ेंगे। तो आपका जो सेफ स्कोर है मेरे अकॉर्डिंग, अगर आप 110 या 100 प्लस नंबर ला रहे हैं तो आप सेफ जोन में हैं। पाँच हज़ार नौ सौ चौंतीस पद हैं, आप देख सकते हैं पाँच हज़ार नौ सौ चौंतीस पद हैं। पद तो ठीक है, लेकिन कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहेगा, क्योंकि इसमें जो ऑलरेडी तैयारी कर रहे हैं एलएसए की या जो साइंस मैथ बैकग्राउंड से आते हैं उनके चांसेस ज़्यादा रहेंगे। बाकी आपको हर सब्जेक्ट को टारगेट करना है, अच्छा मजबूत करना है, आप छोड़ नहीं सकते। दोनों सेक्शन, सेक्शन फर्स्ट में 105 परसेंट है और सेक्शन बी में दोस्तों 45 परसेंट है। सेक्शन बी तो सबको पढ़ना है, जो बी पार्ट में अच्छा करेगा वही सिलेक्शन लेगा, क्योंकि साइंस, मैथ और राजस्थान जी के ये कॉमन सब्जेक्ट है, ये आपके हर एग्जाम में आती है, ये पटवार में भी आएंगे, ये एलडीसी में भी आएंगी, आपके सीईटी में भी आएंगी, तो ये तो कॉमन है, इसको सब पढ़ रहे हैं। एनिमल हस्बेंड्री को कौन कितना अच्छे से पढ़ता है उसी का सिलेक्शन यहाँ पर रहेगा, ठीक है। अब दोस्तों पशु परिचर का कंप्लीट कोर्स मात्र चार सौ उनचास रुपये में, फोर फोर्टी नाइन, चार सौ उनचास रुपये में दोस्तों आपको मिल रहा है GENUINE CLASSES APP पर। इसमें दोनों सेक्शन को हम कवर करवा रहे हैं, सेक्शन ए को भी सेक्शन बी को भी। हर सब्जेक्ट की अलग फैकल्टी है, डिजिटल पैनल पे पढ़-, पढ़ा रहे हैं, बेस्ट फैकल्टी दोस्तों राजस्थान की आपको पढ़ा रही है। ये ऑफर चार सौ उनचास वाला दो दिन के लिए है, इकतीस और आपके इकतीस और एक तारीख, दो दिन के लिए ऑफर आपका रहेगा। तो आज और कल के लिए है, इसलिए GENUINE CLASSES APP को प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और इस कोर्स को परचेज करें। बाकी कोर्सेज पर भी भारी छूट है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो pashu parichar bharti 2024 के बहुत सारे विद्यार्थी इनरोल कर चुके हैं, हजार से ज़्यादा विद्यार्थी ऑलरेडी इस कोर्स में इनरोल कर चुके हैं। अब आपकी बारी है, क्योंकि कंटेंट में दम है, फीस कम है, कोई दिक्कत नहीं, कंटेंट में दम है, कंटेंट बहुत नंबर वन है। बाकी यूट्यूब पर भी हमारी डेली क्लास यहाँ पर हो रही है, शाम को सात बजे दोस्तों एनिमल हस्बेंड्री की, सुबह नौ बजे दस मिनट के आपके सामान्य राजस्थान का जो सामान्य ज्ञान है उसकी भी क्लास यहाँ पर हो रही है। तो ये जो सेफ स्कोर को लेकर आपका सवाल था, मैंने आपको बता दिया है। बाकी जीके में काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूज हैं कि जीके में क्या-क्या आएगा। तो राजस्थान जीके में देखो, एक तो राजस्थान की हिस्ट्री आएगी, एक राजस्थान का ज्योग्राफी, एक राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर, ये तो आएगा ही आएगा दोस्तों। इसके अलावा अगर हम बात करें राजस्थान जीके में, तो यहाँ पर राजस्थान की करंट अफेयर भी सिलेबस में है और सामाजिक अध्ययन। तो सामाजिक अध्ययन में क्या-क्या आएगा, तो जो बेसिक आपके यहाँ पर स्टैटिक जीके राजस्थान की, वो सामाजिक अध्ययन में आएगी, ठीक है। तो ये पूरा पोर्शन आपका राजस्थान जीके का होगा। अब दोस्तों काफी बच्चे पूछ रहे हैं साइंस के कितने सवाल होंगे, मैथ के कितने होंगे, राजस्थान जीके के कितने होंगे। तो मैं आपको बता देता हूं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन राजस्थान जीके के, यानी पचास से ज्यादा, पचास साठ से ज्यादा क्वेश्चन राजस्थान जीके के होंगे। बीस सवाल साइंस के और बीस मैथ के आने की पूरी पूरी संभावना है। तो ये मेरे हिसाब से पैटर्न आपका रहेगा, ठीक है। तो एक सौ दस नंबर या सौ नंबर तो आपको लाने पड़ेंगे अगर आपको यहाँ पर जो है सिलेक्शन लेना है एनिमल हस्बेंड्री, एनिमल आपका अटेंडेंट के अंदर। और बाकी सारी डिटेल मैंने आपको बता दी, जो भी आपके सवाल है वो क्लियर हो गए हैं। इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।